Welcome back to Parcham. Good morning to all. आज हम डिस्कस कर रहे हैं नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी के current affairs. तो आज डिस्कशन कुछ इस तरीके से रहेगा। सबसे पहले तो हम इम्पोर्टेंट पर्सन जो भी न्यूज़ में बने हैं वो देख लेते हैं, इम्पोर्टेंट स्टेट की जो न्यूज़ है वो देख लेंगे, नेशनल न्यूज़ को हम देख लेंगे, फिर इंटरनेशनल न्यूज़ को देख लेंगे, अगर डिफेंस से रिलेटेड कुछ है तो वो भी समझ लेंगे और स्पोर्ट्स को भी देख लेंगे, राइट। फिर देखिएगा कुछ न्यूज़ ऐसी होती है जिनमें डिस्कशन का ज़्यादा कुछ होता नहीं है, लेकिन वन लाइनर तो भी उससे फ्रेम हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा सेक्शन आज मैं लेकर आई हूँ और शॉर्ट न्यूज़, ठीक है ना, मतलब वन लाइनर के फॉर्म में कुछ न्यूज़ है जिनको डिटेल में डिस्कस नहीं किया है वो हम देखेंगे। फिर रिवीजन के लिए आपकी जो हेडलाइंस होती हैं वो हम देखेंगे, रिवीजन क्वेश्चंस होंगे और क्वेश्चन ऑफ the day होगा जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। तो काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है। फॉर एग्जाम्पल 1961 के बाद पहली बार जो है वो चाइना की पॉपुलेशन डिक्लाइन हुई है, डिक्रीज हुई है, तो क्या कारण है वो हम समझेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेकर आया था, तो उस नई एजुकेशन पॉलिसी जो है और उसमें आपको किस तरीके से असेसमेंट देना है, किस तरीके से इम्प्रूव करना है, या फिर क्या ड्रॉबैक्स हैं और कैसे सारे बोर्ड्स को एक साथ लाना है, एक बोर्ड, सारे बोर्ड्स जो हैं all over the world, sorry all over the India, चाहे वो किसी भी राज्य का बोर्ड हो जहाँ पर एनसीईआरटी की बुक लगती है, तो किस तरीके से हमें काम करना, तो उसके लिए एक पोर्टल गवर्नमेंट ने तैयार किया है, एक रेगुलेटरी बॉडी तैयार की है, उसके ऊपर भी हमें चर्चा करनी है। तो आइए, बिल्कुल टाइम वेस्ट हम करते नहीं हैं, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। अगर PDF चाहिए हो तो parcham का टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां से current affairs की PDF फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। और सेशन पसंद आता है तो भाई शेयर कर दिया करो अपने फ्रेंड्स के साथ। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम फॉर्मर बीएसएफ चीफ पंकज कुमार सिंह के बारे में। <coughs> पंकज कुमार सिंह जो कि बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के चीफ के रूप में काम कर चुके हैं और थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 को ही इनका टेन्योर कंप्लीट हुआ था, मतलब रिटायरमेंट हुआ था। अब इन्हें गवर्नमेंट के द्वारा डिप्टी एनएसए बना दिया गया है। एनएसए मतलब क्या होता है? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, ठीक है। तो याद रखेंगे बीएसएफ के पूर्व प्रमुख पंकज कुमार सिंह जी को डिप्टी एनएसए नियुक्त कर दिया गया है। Former director general of border security force Pankaj Kumar Singh was appointed as the deputy national security adviser, मतलब NSA, for the period of two year. अगर हम बात करते हैं एनएसए के बारे में, तो अभी हमारे जो एनएसए मतलब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है वो अजीत डोभाल जी है। इन्हें डिप्टी एनएसए बनाया गया है पंकज कुमार सिंह।
ठीक है, इसके अलावा इन्होंने inspector general of the CRPF Chhattisgarh और आईजी एट सीआरपीएफ दिल्ली में भी काम किया है, सेवाएं दी हैं। तो आप याद रखेंगे पंकज कुमार सिंह कौन थे, फॉर्मर बीएसएफ चीफ थे और इन्हें डेप्यूटी एनएसए अपॉइंट किया गया है। चलिए अगली बात करते हैं, यहाँ पर world of statistics report publish की गई है। इसमें वर्ल्ड के जो सबसे रिचेस्ट एक्टर हैं उनकी लिस्ट जारी की है। तो इस पूरी लिस्ट में अगर आप देखेंगे तो इंडियन अगर देखते हैं तो शाहरुख खान का नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो Shahrukh Khan on the fourth position in the list of the world richest actor. दुनिया के सबसे अमीर अभिनेताओं की सूची में शाहरुख खान चौथे स्थान पर है। World statistics, world of statistics के द्वारा ये रिपोर्ट को रिलीज किया गया था और इन्होंने टॉम क्रूज को पीछे छोड़ा है और चौथे पोजीशन पे आए हैं। मतलब टॉम क्रूज जो है वो पांचवें नंबर पे है और शाहरुख खान जो है वो चौथे नंबर पर आए हैं। इनकी टोटल अगर हम वेल्थ के बारे में बात करते हैं या असेट के बारे में बात करते हैं तो लगभग 6300 करोड़ या 770 मिलियन डॉलर के इनके पास असेट है। अगर हम टॉप थ्री ऐसे एक्टर्स के बारे में बात करते हैं जो दुनिया के सबसे अमीर या रिचेस्ट एक्टर हैं तो वो तीनों के तीनों अमेरिकन हैं, जेरी सेनफेल्ड, टेलर पेरी और डेन जॉनसन। तो ये सभी अमेरिकन एक्टर हैं जो कि रिचेस्ट लिस्ट में शामिल हुए हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पे। एकमात्र इंडियन है शाहरुख खान जिनकी रैंकिंग चौथे नंबर पर आती है। चलिए, <clears throat> world oldest person Lucille Randon dies at the age of 118। अच्छा देखिएगा, 2022 की घटना है, 2022 में मैंने आपको एक न्यूज़ डिस्कस की थी कि जापान की जापान की केन तनाका जो कि वर्ल्ड की ओल्डेस्ट पर्सन थी, जिनकी एज 119 ईयर्स की थी, उनका निधन हो गया था, उनकी डेथ हो गई थी। In the year 2022 the world oldest person Ken Tanaka of Japan die, he was 119 years old. तो इनकी डेथ के बाद अगली जो ओल्डेस्ट पर्सन बनी थी वो कौन बन गई थी? ल्यूसिल रैंडन बन गई थी। और अप्रैल में, अप्रैल 2022 में 2022 में Guinness world book of record में ये नाम शामिल कर लिया गया था। ठीक है, ये जो है वो फ्रांस की रहने वाली है और 1904 में इनका जन्म होता है। तो ये वर्ल्ड की ओल्डेस्ट पर्सन बन गई थी, लेकिन अब इनका भी निधन हो गया है, इनकी भी मृत्यु हो गई है। World oldest person Lucille Randon का निधन हो गया है 118 साल में फ्रांस में। ठीक है, इतनी चीज़ें। ये एक नन थी, कौन थी ये? नन थी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अच्छा, अभी रिसेंटली आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा कि अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, राइट। अब यहाँ पर देखिएगा, भारत ने अपने दूत या एम्बेसडर अपॉइंट किए हैं अर्मेनिया और अजरबैजान में। अगर आप एशिया कॉन्टिनेंट में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे टर्की है, सीरिया, इराक, ईरान और ऊपर की तरफ देखेंगे अर्मेनिया और अजरबैजान है, जो कि कैस्पियन सी के साथ बाउंड्री भी शेयर करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं, राइट। और ये जो अर्मेनिया है, अर्मेनिया की जो कैपिटल आप देखेंगे वो देखने को मिलेगी एरेवन। एरेवन जो है अर्मेनिया की कैपिटल है और अर्मेनियन ड्रम जो है यहाँ पे करेंसी भी देखने को मिलेगी। ठीक है, हम न्यूज़ पे आते हैं। Who has been appointed as the new ambassador of India to the Republic of Armenia. तो अर्मेनिया गणराज्य में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा नीलाक्षी शाह सिन्हा। नीलाक्षी शाह सिन्हा जी को नया एम्बेसडर ऑफ इंडिया बनाया गया है रिपब्लिक ऑफ अर्मेनिया में। इसके अलावा एम श्रीधरन, एम श्रीधरन को next ambassador of India to Azerbaijan बनाया गया है और दोनों जो है वो joint secretary ministry of external affairs में काम करते थे। क्लियर है? तो ये दो अपॉइंटमेंट है। चलिए अगली बात कर लेते हैं पंजाब राज्य से। Punjab government to launch school of eminence project. अच्छा, दिल्ली की जो सरकार है, आम आदमी पार्टी की, आपके अरविंद केजरीवाल जी की जो सरकार है, उन्होंने गवर्नमेंट स्कूल को काफ़ी अच्छा दिल्ली में कर दिया है। तो उन्हीं से इंस्पायर होके, क्योंकि आम आदमी पार्टी की सरकार आपको पंजाब में ही देखने को मिलेगी, तो पंजाब गवर्नमेंट ने स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट की शुरुआत की है और ये प्रोजेक्ट जो है वो twenty first of January, twenty first of January को लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, और कहाँ पर लॉन्च किया जाएगा? At the Indian School of Business Mohali में। कहाँ पर? At the Indian School of Business Mohali में से लॉन्च किया जाएगा। इसके अंतर्गत जो गवर्नमेंट स्कूल है उन्हें क्लास नाइन टू ट्वेल्थ अपग्रेड करने का काम किया जाएगा। ठीक है ना, इसके लिए पंजाब की गवर्नमेंट ने 200 करोड़ रुपए का बजट भी रखा है, फंड दिया है। नेक्स्ट है Telangana CM launch second phase of Kanti Velugu. तो कर्नाटका के, सॉरी, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के द्वारा, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के द्वारा कांति वेलुगु का सेकेंड फेज शुरू किया गया है। अभी कांति वेलुगु क्या है? तो कांति वेलुगु जो है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट आई स्क्रीनिंग प्रोग्राम है। ठीक है, वर्ल्ड का largest, one of the world largest eye screening programme जो है वो कांति वेलुगु है। और इसे तेलंगाना के जो सीएम है केसीआर जिन्हें हम बोलते हैं, के चंद्रशेखर राव, उनके द्वारा इसका लॉन्च किया गया है खम्मम डिस्ट्रिक्ट से। ठीक है ना, एटीन्थ ऑफ जनवरी को। इसमें फ्री आई स्क्रीनिंग प्रोग्राम है और जिसके हंड्रेड डेज का एक कैंप रन किया जाएगा। फिफ्टीन हंड्रेड मेडिकल टीम यहाँ पर एसोसिएटेड है। अब तेलंगाना की बात आई है तो इसका फॉर्मेशन सभी को पता है 2014 में हुआ था, आंध्र प्रदेश से अलग होकर। तेलंगाना की कैपिटल आपको हैदराबाद देखने को मिलेगी और हैदराबाद के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो मैं अगली जो स्लाइड दिखा रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि हम बात करने वाले हैं हैदराबाद के आर्ट एंड कल्चर के बारे में। तो आप उस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। Important cultural site of Hyderabad. तो हैदराबाद जो है, हम हैदराबाद के निज़ाम के बारे में बात करते हैं तो Hyderabad serve as a imperial capital of Asaf Jahan from 1769 to 1948। तो कैपिटल की तरह इसने असफ जहाँ की कैपिटल के रूप में डायनेस्टी जो थी उसकी कैपिटल के रूप में हैदराबाद थी। हैदराबाद में आपको गोलकुंडा फोर्ट देखने को मिलेगा, जिसको काकतीय डायनेस्टी के द्वारा थर्टीन सेंचुरी में बिल्ड किया गया था। तो गोलकुंडा फोर्ट किसने बनाया था? काकतीय डायनेस्टी। या क्वेश्चन आ सकता है कि काकतीय डायनेस्टी का रिलेशन कहाँ से था? तो हैदराबाद से था। ठीक है, अब जो असफ जाही डायनेस्टी थी उसने यहाँ पर चौमहला पैलेस बनाया था और चौमहला पैलेस जो है उसको UNESCO Asia Pacific heritage merit award भी दिया गया था फॉर कल्चर हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए। अब हैदराबाद की चार मीनार तो बड़ी ही फेमस है। तो हैदराबाद की चार मीनार जो मॉन्यूमेंट है उसे कुली कुतुब शाह के द्वारा बनाया गया था और कुली कुतुब शाह ने जब अपनी कैपिटल को गोलकुंडा से हैदराबाद शिफ्ट किया था तब उन्होंने चार मीनार का निर्माण कराया था। फिर है मक्का मस्जिद। देख तो मक्का मदीना वो अलग है, यहाँ मक्का मस्जिद के बारे में बात हो रही है और ऐसा बोला जाता है कि औरंगजेब के द्वारा 1693 में मक्का मस्जिद को बनाया गया था और ऐसा लोगों को मानना है कि जो मक्का मस्जिद का फॉर्मेशन हुआ था उसमें जो ईंट लगी थी, ब्रिक्स लगी थी, वो मक्का से लाई गई थी। नेक्स्ट बात करते हैं बारंगल फोर्ट। तो बारंगल फोर्ट को भी ट्वेल्थ ऑफ सेंचुरी में काकतीय डायनेस्टी ने बनवाया था। तो ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं, आप इनको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इंडिया ओपन 2023 के बारे में। इंडिया ओपन 2023 जिसे योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2023 के नाम से भी जाना जाता है, इसकी शुरुआत हो चुकी है न्यू दिल्ली में। इंडिया ओपन जिसे हम officially Yonex Sunrise India Open 2023 कहते हैं, इस टूर्नामेंट की शुरुआत हो चुकी है सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी से लेके ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी के बीच में नई दिल्ली में खेला जाएगा केडी जादव इंडोर हॉल में। कहाँ पर? केडी जादव इंडोर हॉल में ये टूर्नामेंट आयोजित किया जाया गया है। इंडिया ओपन ये जो टूर्नामेंट है ना बैडमिंटन का, इसकी शुरुआत 2008 में हुई थी। कब हुई थी? 2008 में हुई थी। लेकिन पहला एडिशन ऐसा है जिसमें सुपर, सुपर 750 स्टेटस कैटेगरी में खेला जाएगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि जो बैडमिंटन खेले जाते हैं इसकी अलग-अलग कैटेगरी होती है, जैसे कि सुपर 100 है, सुपर 300 है, सुपर 500 है, सुपर 750 है और सुपर 1000 है। अभी क्या होता है अभी हम देखते हैं, लेकिन फिलहाल आप समझिए कि पहली बार जब से इस टूर्नामेंट की शुरुआत हुई है तो पहली बार ये सुपर 750 स्टेटस कैटेगरी में खेला जाएगा। 29 कंट्रीज के 29 कंट्रीज के 97 प्लेयर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जिनमें हमारे देश के भी शानदार खिलाड़ी जैसे कि लक्ष्य सेन हो गए, पीवी सिंधु, सात्विक साईराज, चिराग शेट्टी, ये सभी लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो 26 टूर्नामेंट्स होते हैं अलग-अलग जो बैडमिंटन से एसोसिएटेड है, उनको 5 लेवल में बांटा जाता है, सुपर 1000, सुपर 750, सुपर 500, सुपर 300। ठीक है, और इसमें अलग-अलग टूर्नामेंट खेले जाते हैं और उसके हिसाब से जैसे कि, अ, रैंकिंग पॉइंट है वो भी चेंज होता जाता है, ठीक है। <clears throat> अगर हम 2022 के बारे में बात करें कि इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 किसने जीता था, तो लक्ष्य सेन ने जीता था मेन सिंगल का टाइटल। वहीं अगर वीमेन सिंगल की बात करते हैं तो थाईलैंड की वुशाना ने जीता था और मेंस डबल का जो टाइटल था वो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी के द्वारा जीता गया था, ठीक है। अब ये इवेंट हो जाए 22 तारीख के बाद हम डिस्कस करेंगे इस बार कौन जीता है। चलिए सो नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। National council of education research and training, मतलब हम बात कर रहे हैं एनसीईआरटी के बारे में। Notify India first national assessment regulator परख, तो इन्होंने शुरू किया है नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर। ये नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर परख जो है ये करेगा क्या, इसका एकमात्र उद्देश्य या एम है, इसका एकमात्र उद्देश्य एम है जितने भी बोर्ड्स हैं इंडिया में, है ना, अलग-अलग बोर्ड हैं, उनके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस और असेसमेंट तैयार करना जिससे इम्प्रूवमेंट हो सके, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो और भी अच्छी हो सके। With the aim of setting up assessment guidelines for all boards, all boards exam in India के लिए परख जो है एक नया रेगुलेटर बनकर आया है। तो परख का आपसे सबसे पहले तो पूछेगा कि फुल फॉर्म क्या है या पूछेगा कि परख किस बॉडी के अंदर काम करेगा, तो ये कंपोनेंट है एनसीईआरटी का। एनसीईआरटी का एक कंपोनेंट है परख और एनसीईआरटी का full form national council of education research and training होता है। अब परख का फुल फॉर्म क्या होता है, तो performance appraisal, review and the analysis of knowledge for holistic development. ठीक है, वापस से रिपीट कर रही हूँ, परख का full form performance appraisal, review and analysis of knowledge for holistic development होता है, ठीक है ना। अब इसके अलावा देखो ये रेगुल-, अ, गाइडलाइंस प्रोवाइड करेगा सारे बोर्ड्स के लिए और समय-समय पे ये जो बोर्ड बनाया गया है वो समय-समय पे नेशनल अचीवमेंट सर्वे और state achievement survey periodic basis पे करवाएगा, लर्निंग आउटकम्स को देखने के लिए, चेक करने के लिए कि कोई जो आपको गाइडलाइंस दी थी हमने, जो असेसमेंट दिया था उस पर कैसा काम हो रहा है, तो उसके लिए एक सर्वे भी होना चाहिए ना। तो नेशनल अचीवमेंट सर्वे और स्टेट अचीवमेंट सर्वे भी परख कंडक्ट करवाएगा। और इस परख की जो टीम है ना उसमें नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के जो बड़े-बड़े एजुकेशन से जुड़े हुए लोग हैं वो एक्सपर्ट यहाँ पर शामिल होंगे और सारी चीज़ों को यहाँ पर प्रॉपरली चेकआउट करने का काम करेंगे। अगर हम ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें कि परख के ऑब्जेक्टिव क्या है, तो पहला तो है यूनिफॉर्म नॉर्म्स एंड गाइडलाइंस। जितने भी बोर्ड्स हैं ऑल ओवर द इंडिया उनके लिए एक यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड होना चाहिए, नॉर्म्स होना चाहिए स्टूडेंट के लिए, असेसमेंट के लिए, उसको डिसाइड करना। इम्प्रूवमेंट इन असेसमेंट पैटर्न, तो आज भी बहुत सारे जगहों पे, जैसे जब हम स्कूल में होते थे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे आउटडेटेड थी ना। अगर आपको ट्वेंटी सेंचुरी में, ट्वेंटी वन सेंचुरी में आपको रहना है तो आज का डिजिटल मीडिया है, डिजिटल चीज़ें हैं, हम स्टार्टअप की बात करते हैं, डिजिटल इंडिया के बारे में बात करते हैं, जो बच्चों को असेसमेंट दिया जा रहा है या बच्चों को जो प्रोजेक्ट दिए जा रहे हैं कि वो ट्वेंटी वन सेंचुरी के हिसाब से है कि नहीं। ऐसा तो नहीं कि बाबा आदम जमाने के प्रोजेक्ट पे आज भी काम हो रहा है, नहीं ना।
तो इम्प्रूवमेंट इन असेसमेंट पैटर्न, फिर रिड्यूसिंग डिस्पैरिटी इन एवोल्यूशन। अब देखिएगा अलग-अलग बोर्ड से, बिहार बोर्ड अलग है, मध्य प्रदेश बोर्ड अलग है, सब अलग-अलग बोर्ड है जहाँ पर एनसीईआरटी की बुक यूज होती है, राइट। अब यहाँ पर देखिएगा क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी सब में अलग-अलग होता है। कोई एडवांस टेक्नोलॉजी पे, दिल्ली के जो सरकारी स्कूल हैं आप देखेंगे एकदम एडवांस डिजिटल बोर्ड और टेक्नोलॉजी में काम करते हैं। वहीं अगर हमारे गाँव का स्कूल देखेंगे तो एकदम खपड़ों से बना हुआ स्कूल है। तो बहुत ज़्यादा अंतर है यहाँ पर, एजुकेशन लेवल में भी बहुत अंतर है। तो इस, इस अंतर को आपको कम करना है। This will bring uniformity across state and central board. तो स्टेट और सेंट्रल बोर्ड के बीच में जो डिफरेंस है उन्हें हम रेगुलेट करने के लिए, अ, भी ये परख काम करेगा। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के जो भी, अ, बेंचमार्क हैं, इश्यूज हैं, उनसे रिलेटेड भी ये काम करने का करेगा, ठीक है, परख। <clears throat> नेक्स्ट है which country will introduce its stamp with Jawaharlal Nehru portrait on the its seventy fifth Independence Day. तो कौन सा देश अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पे जवाहरलाल नेहरू के चित्र के साथ अपनी डाक टिकट जारी करेगा? तो देख सकते हैं एक डाक टिकट है जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे, है ना, उनका पोर्ट्रेट आपको दिख रहा है। और ये कौन जारी करेगा? श्रीलंका। चार फरवरी को जब ये फेस्टिवल आयोजित किया जाएगा श्रीलंका में, तो श्रीलंका जो है अपने सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे पे जवाहरलाल नेहरू जी के पोर्ट्रेट के साथ एक डाक स्टैम्प इशू करेगा, ठीक है। और ये जो प्रोग्राम आयोजित किया जाएगा उसका एक थीम भी डिसाइड किया है, उसका नाम है नमो नमो मथ, a step towards a century. और यहाँ पर श्रीलंका का टारगेट है कि जैसे कि आज पचहत्तर साल हुए हैं आज़ादी के, और फिर आने वाले पच्चीस साल, मतलब जब सौ साल हो जाएंगे आज़ादी के ट्वेंटी फोर्टी एट तक, तब तक प-, इन पच्चीस सालों में भारत और श्रीलंका के रिलेशन को और मजबूत करना है, है ना, और एक स्टेबल गवर्नमेंट पॉलिसी बनानी है। तो ये इस क्षेत्र में काम करेगा। <clears throat> नेक्स्ट है China population drop for first time since nineteen sixty one. तो उन्नीस सौ इकसठ के बाद पहली बार चीन की जनसंख्या में कमी आई है। और अगर आप देखेंगे बहुत सारे देशों के कंपैरिजन में चीन की जो बर्थ रेट है वो काफ़ी हद तक डिक्लाइन आपको देखने को मिलेगी। उसका एक reason one child policy China में जो है वो भी इसका इफेक्ट माना जाता है कि चाइना अमीर होने से पहले बूढ़ा होता जा रहा है, क्योंकि यूथ पॉपुलेशन कम होते जा रही है और वहाँ पे one child, one child policy भी है जिसके कारण जो बर्थ रेट है वो डिक्लाइन हुआ है। और अभी कोविड के कारण भी आपको इसका ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो मृत्यु दर है, जो डेथ रेट है वो ज़्यादा है और बर्थ रेट कम है। और जब बर्थ रेट कम होगी, डेथ रेट ज़्यादा होगी, तो ऑब्वियसली बात है पॉपुलेशन जो है वो डिक्लाइन होगा। तो biggest decline in the population of China has been recorded after the year nineteen sixty one. तो नाइनटीन सिक्सटी वन के बाद ये बिगेस्ट डिक्लाइन माना जा रहा है, ठीक है। The death toll in the China is more than the number of children born.
यहाँ पे जो China national bureau of statistics है उन्होंने कहा है कि चाइना की जो पॉपुलेशन है वो एट लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके one point four billion at the end of 2022 decline हुई है। ठीक है, इसके अलावा आप देख सकते हैं कि 9.56 मिलियन पीपल जो है वो बॉर्न हुए थे 2022 में चाइना में, जबकि 10.41 मिलियन पीपल की डेथ हुई थी। मतलब डेथ रेट ज़्यादा है और बॉर्न रेट कम है। और जो चाइना का आप बर्थ रेट देखेंगे वो भी 2021 के कंपैरिजन में डिक्लाइन हुआ है। 2021 में चाइना का जो बर्थ रेट था वो 7.52 था। वहीं अगर 2022 में बात करें 2022 में चाइना का जो बर्थ रेट है वो 6.77 बर्थ पर थाउजेंड पीपल है। ठीक है, इसके अलावा जो चाइना में एक एज होती है ना, एक हाँ, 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 चाइना में नहीं हर एक देश में एक एज होती है कि किस एज ग्रुप की महिलाएं जो है वो बच्चे को कैरी कर सकती हैं। तो एक स्टैंडर्ड एज जो है वो 25 से 35 ईयर्स मानी जाती है। तो इस पॉपुलेशन में, वीमेंस की पॉपुलेशन में भी 4 मिलियन की कमी आई है, तो वो महिलाएं ही नहीं है जो बच्चे को जन्म दे सकती हैं, तो फिर बर्थ रेट भी कम होना लाजमी सी बात है। ठीक है, इसके कारण क्या होगा, आने वाले समय में रेवेन्यू जो है वो चाइना का हिट होगा और चाइना को एक्स्ट्रा फंड करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा हेल्थ सेक्टर में। ठीक है, और main reason China population decline का जो बताया जाता है वो वन चाइल्ड पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन बताया जाता है, जिसको 1980 में इम्प्लीमेंट किया गया था और 2015 में भी उसे इम्प्लीमेंट किया गया था। साथ ही साथ चाइना में जो एजुकेशन कॉस्ट है वो काफ़ी हाई है और फिर इसके कारण भी यहाँ पे आप डिक्लाइन रेट देखेंगे, जिसके कारण लोकल गवर्नमेंट जो है वो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट मेजरमेंट्स ले रही हैं लोगों को इनकरेज करने के लिए मोर देन वन चाइल्ड। ठीक है, जैसे जैसे कि टैक्स कट करना, मैटरनिटी लीव ज़्यादा देना, हाउसिंग में सब्सिडी देना एटसेट्रा। पहले आप पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए पॉलिसी बना रहे थे और अब पॉलिसी बना रहे हो कि वन, एक से ज़्यादा बच्चे हों लोगों के। तो ऐसा कुछ चल रहा है चाइना में, जिसके कारण यहाँ पे आप डिक्लाइन देख रहे हैं चाइना की पॉपुलेशन में। Recently, India has announced the donation of 12,500 doses of pentavalent vaccine to which country? तो रिसेंटली भारत ने किस देश को पेंटावैलेंट टीकों की 12,500 खुराक दान देने की घोषणा की है? तो सबसे पहले तो बात आ जाती है कि पेंटावैलेंट वैक्सीन क्या होती है। पेंटा, पेंटा मतलब होता है पांच, है ना, पेंटा मतलब होता है पांच। ऐसी पांच डिसीजेस जो बच्चों को हार्म पहुंचाती है और बच्चों के प्रिकॉशंस के लिए बच्चे बीमार ना हो उसलिए बचपन में ही हमें वैक्सीनेशन दिया जाता है। तो pentavalent vaccine provide protection to a child from five life threatening diseases. वो कौन कौन सी पांच डिसीजेस है, जैसे कि diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B and Hib. ठीक है, तो इन पांच बीमारियों से बचाने के लिए टीका किया जाता है, वैक्सीन दी जाती है पेंटावैलेंट वैक्सीन। और भारत 12,500 पेंटावैलेंट वैक्सीन के डोजेस जो है वो क्यूबा को दे रहा है। किसको दे रहा है? क्यूबा को दे रहा है। ये अनाउंसमेंट जब minister of state for external affairs Meenakshi Lekhi visit पे गई थी क्यूबा में, तब इस बात को अनाउंस किया गया। और दोनों देश मिलके इंडिजीनियस, सॉरी दोनों जो है वो इंडिजीनियस वैक्सीन मैन्युफैक्चर करने की कोशिश करेंगे और वीमेन एम्पावरमेंट के लिए भी काम करेंगे। क्यूबा की कैपिटल हवाना है, क्यूबन पेसो यहाँ पे करेंसी और ऑफिशियल लैंग्वेज स्पेनिश है। अब जो शॉर्ट न्यूज़ के बारे में बात कर रहे थे पहले हम वो देख लेते हैं। सबसे पहले समझिएगा वीनस मिशन, भारत का वीनस मिशन जिसको हम शुक्रयान कहते हैं ना, शुक्रयान वन जिसको इसरो लॉन्च करने वाला था 2024 तक, और इसकी डेट जो है वो पोस्टपोन कर दी गई है 2031 तक, 2031 में अब शुक्रयान वन को लॉन्च किया जाएगा। तो शुक्रयान वन क्या है, इसके अलावा क्यों इसे डिले कर दिया गया है, शुक्रयान वन प्रोजेक्ट का कॉन्सेप्ट कब आया था, ठीक है, कौन-कौन से अपकमिंग मिशन है जो वीनस पे जाने वाले हैं और कौन-कौन से मिशन पहले थे जो वीनस पे गए थे, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि वीनस के बारे में कौन-कौन से वन लाइनर फैक्ट है, तो इसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने आपके लिए बनाया है जो कि मैंने कल शाम को सात बजे अपलोड किया था। मतलब अगर आप parcham वॉल्यूम टू पे जाएंगे तो parcham वॉल्यूम टू पे आपको एक अलग से वीडियो मिलेगा शुक्रयान वन पे, तो शुक्रयान वन का वो वीडियो देख लीजिए तो आपको इस पूरे मैटर की जानकारी डिटेल में मिल जाएगी और काफ़ी कुछ स्टैटिक मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, Prime Minister Narendra Modi inaugurate the second phase of Sanad Khel Mahakumbh 2022-2023 in Basti district of Uttar Pradesh by video conferencing. तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की मदद से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सेकेंड फेज सनद खेल महाकुंभ 2022-23 की शुरुआत की गई है बस्ती डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश में। यहाँ पे काफ़ी सारे गेम्स खेले जाते हैं, इंडोर और आउटडोर दोनों, राइटिंग, पेंटिंग, रंगोली बनाना एटसेट्रा, ठीक है। अब first G twenty health working group की मीटिंग कहाँ पर स्टार्ट हो गई है? तिरुवनंतपुरम केरला में शुरू हो गई है। तो मैंने एक पूरी लिस्ट आपको दी थी अपकमिंग मीटिंग्स के बारे में। तो पहली G twenty health working group की मीटिंग कहाँ हो रही है? केरला तिरुवनंतपुरम में हो रही है, ठीक है। अब भारत प्रेसिडेंसी तो संभाल ही रहा है जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के अंदर बी ट्वेंटी, बी ट्वेंटी मतलब है बिजनेस ट्वेंटी इंसेप्शन मीटिंग भी ऑर्गेनाइज की गई, की जा रही है ट्वेंटी टू से लेकर twenty fourth of January Gandhinagar Gujarat में, ठीक है। और ये जो बी ट्वेंटी की मीटिंग गुजरात में होगी उसके लिए जो थीम डिसाइड की गई है वो थीम है रेज, ठीक है। आर मतलब responsible, A accelerated, I innovative, S sustainable and equitable businesses, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल के बारे में। तो अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया जिसमें राजस्थानी फिल्म, राजस्थानी फिल्म ननेरा, ननेरा, ठीक है, जिसको दीपांकर प्रकाश जी के द्वारा डायरेक्टेड किया गया है, इसे गोल्डन कैलाशा अवार्ड दिया गया। सो गोल्डन कैलाशा अवार्ड किस मूवी को दिया गया? तो आंसर हो जाएगा ननेरा मूवी को दिया गया। कौन सी मूवी है? राजस्थानी मूवी है। कहाँ पर दिया गया? अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में। तो ये कुछ वन लाइनर्स थे, ठीक है, तो वो मैंने आपको दिखा दिए। अगली बात करते हैं थिंक ट्वेंटी ग्रुप मीटिंग के बारे में।
तो जी ट्वेंटी के अंतर्गत एक और मीटिंग होती है थिंक ट्वेंटी ग्रुप मीटिंग, जिसको 16 और सेवनटीन ऑफ जनवरी को मध्य प्रदेश के भोपाल में कराया करा, कराया गया, मतलब ये कंक्लूड हो चुकी है, खत्म हो चुकी है। और इस मीटिंग को, थिंक ट्वेंटी मीटिंग ग्रुप को जो है लॉन्च किया था, इनॉग्रेट किया था वो शिवराज सिंह चौहान जो कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, उन्होंने किया था। अभी थिंक ट्वेंटी ग्रुप की मीटिंग भोपाल में हुई, ठीक है। इसकी जो थीम डिसाइड की गई थी वो थी global good governance with an environment friendly life style, moral value and well being. यहाँ पर दो फेजेस में मीटिंग हुई। पहले फेज में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पे डिस्कशन हुए और दूसरे पे ट्रेड और वैल्यू चेन पे डिस्कशन किया गया। इसके अलावा जो जी ट्वेंटी के डेलीगेट्स थे, इस मीटिंग के खत्म होने के बाद सांची, जो कि मध्य प्रदेश में है, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में सांची स्तूपास, उनको विजिट करने के लिए गए थे। डन। चलिए अगली बात करते हैं नासा के बारे में। तो नासा का एक टेलीस्कोप है जिसका नाम है James Webb space telescope. Discover new exoplanet name L H S four seven five B. तो डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा कि L H S forty seven five B क्या है, तो आप कहेंगे कि एक एक्सोप्लैनेट है। क्या है ये? एक्सोप्लैनेट है। अच्छा, इसका डिस्कवर किसने किया? तो इसको डिस्कवर नासा के टेलीस्कोप ने किया और उस टेलीस्कोप का नाम क्या था? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप था। अब एक्सोप्लैनेट क्या होते हैं और ये प्लैनेट क्या है, इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। ये बात तो आपको क्लियर है कि कोई भी प्लैनेट हो वो किसी एक स्टार के चारों तरफ चक्कर लगाएगा, ऑर्बिट में घूमेगा, चक्कर लगाएगा। जैसे कि सन एक स्टार है और सन के चारों तरफ कई सारे प्लैनेट चक्कर लगाते हैं, क्लियर है। वैसे ही L H S four seven five B एक एक्सोप्लैनेट है। प्लैनेट है मतलब किसी एक स्टार के अराउंड ही चक्कर लगा रहा होगा। इतनी चीजें क्लियर है। अब खास बात इस प्लैनेट की ये है कि इसका साइज और हमारी अर्थ का साइज ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। सेम साइज है अर्थ के साइज का with a dia of 99% of that of earth, पहली चीज। दूसरी बात, ये अर्थ से 41 लाइट ईयर दूर है कॉन्स्टेलेशन ऑक्टेन में, ठीक है। कहाँ पर है ये? 41 लाइट ईयर दूर है हमसे, एक रॉकी प्लेनेट है और कॉन्स्टेलेशन ऑक्टेन में ये सिचुएटेड है। दो एस्पेक्ट से ये अर्थ से अलग है। पहला, हमारी अर्थ का एवरेज टेम्परेचर आप सभी को पता है, ठीक है ना, 15-16 डिग्री होता है, लेकिन ये जो है बहुत हॉटेस्ट प्लेनेट है। तो पहला तो हॉटेस्ट प्लेनेट है। दूसरा, ये ना वन ऑर्बिट कंप्लीट करने में केवल 2 दिन का समय लेता है। हमारी अर्थ को 365 दिन लगते हैं, 365 डेज एक ऑर्बिट को कंप्लीट करने में, एक चक्कर को पूरा करने में, इसको केवल 2 दिन का समय लगता है। It differ from the earth in the two respects. First, that is completed one orbit in only 2 days, and the secondly it is a hundred of degree hotter than the earth. तो ये दो डिफरेंस इस एक्सोप्लैनेट में है। अब एक्सोप्लैनेट क्या होते हैं? मतलब हमारे सोलर सिस्टम के बाहर का कोई प्लैनेट। एक्सो मतलब बाहर का कोई प्लैनेट है जो कि हमारे सोलर सिस्टम से दूर है, लेकिन किसी स्टार के चक्कर लगा रहा है और किसी स्टार के ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है।
ठीक है, पहली बार जो एक्सोप्लैनेट को डिटेक्ट किया गया था वो 1992 में किया गया था और नासा का कहना है लगभग 5000 एक्सोप्लैनेट अभी तक उसने डिस्कवर कर लिए हैं। ठीक है, और ऐसा बोला जाता है स्टार से कहीं ज़्यादा एक्सोप्लैनेट हमारे पूरे यूनिवर्स में है। रीज़न इज दैट क्योंकि स्टार तो एक है और लेकिन हर एक स्टार के चारों तरफ एक ना एक प्लेनेट तो चक्कर लगा रहा है, जैसे कि सूरज, सन जो है एक स्टार है और इसके अराउंड आठ जो प्लेनेट है वो चक्कर लगा रहा है, तो स्टार की संख्या से जो है वो प्लेनेट की संख्या कहीं ज़्यादा है, ये बात भी बोली जाती है। एक्सोप्लैनेट जो होते हैं वो डिफरेंट साइज के होते हैं, ठीक है ना, कुछ रॉकी होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा ठंडे होते हैं और कुछ बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। तो ये था आज का हमारा क्लास। अब बात करते हैं हेडलाइंस के बारे में, उसके बाद रिवीजन क्वेश्चन देखेंगे। तो पहली न्यूज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज की जो थी वो यही थी कि फॉर्मर बीएसएफ चीफ पंकज कुमार सिंह जी को डिप्टी एनएसए अपॉइंट कर दिया गया है। शाहरुख खान जो है वो चौथे नंबर पे है वर्ल्ड के रिचेस्ट एक्टर की कैटेगरी में और टॉम क्रूज को इन्होंने पीछे किया है। वर्ल्ड ओल्डेस्ट पर्सन जिनका नाम क्या है, लुइसल रेंडन, जो कि फ्रांस की थी, इनका निधन हो गया, 118 साल की थी। पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर के द्वारा सेकेंड फेज ऑफ कांति बेलगू की शुरुआत की गई, जहां पे फ्री आई चेकअप की फैसिलिटी आप कह सकते हैं प्रोवाइड की जाती है। फिर इंडिया ओपन 2023 स्टार्ट हो गया है दिल्ली में। National Council of Education Research and Training मतलब NCERT notify India first national assessment regulator Parakh, ठीक है, परख का फुल फॉर्म याद रखेंगे। China population drop for the first time since 1961, तो 1961 के बाद पहली बार चाइना की जनसंख्या में कमी आई है। कुछ क्वेश्चंस है। पहला क्वेश्चन है कि हमारे जो यूनियन मिनिस्टर है डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने कहा है कि Doppler weather radar network Bharat में कब तक लॉन्च कर दिया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा 2025 तक। कितना? 2025 तक। तो पूरा सा, सारी बातें मैंने बताई कि Doppler weather radar radar network क्या होता है, डॉपलर इफेक्ट क्या होता है, सब कुछ हमने देख लिया है। The richest one person in India now own more than blank of the country's total wealth according to Oxfam India report. तो recently Oxfam India report publish हुई थी, उसमें कहा गया था कि वन परसेंट पॉपुलेशन है जो कि फोर्टी परसेंट वेल्थ को रखती है, तो आंसर सी। नेक्स्ट है, हम बात कर रहे हैं Bangkok Open men's double tennis tournament के बारे में। तो Bangkok Open men's double tennis tournament को किसने जीता है? यूकी भावरी और साकेत माइनेनी ने जीता है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेशनल स्टार्टअप डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा सिक्सटीन ऑफ जनवरी को नेशनल स्टार्टअप डे सेलिब्रेट किया जाता है। वीमेंस आईपीएल मीडिया राइट्स किसने परचेज किए हैं? तो आंसर हो जाएगा बायकॉम 18 है। Option A is the right answer. This is question of the day कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो एनुअल मीटिंग होती है वो शुरू हो चुकी है दावोस स्विट्जरलैंड में। ये कौन सा एडिशन है? 50, 51, 52 या 53? जो भी आंसर होगा वो आप हमें कमेंट में देना, सही आंसर भी मैं आपको वहीं पर प्रोवाइड कर दूंगी। ओके है, सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और आप बर्निंग इशू देखना ना भूलें।
बर्निंग इशू आपको parcham वॉल्यूम टू पे मिल जाएगा, जहाँ पे मैंने शुक्रयान मिशन या वीनस मिशन के बारे में डिस्कशन किया है। Okay, take care and bye bye.